नमस्कार, मैं डॉक्टर Rajesh Kumar Singh, सहायक प्राध्यापक भूगोल, सर्वनारायण सिंह रामकुमार सिंह महाविद्यालय Saharsa. अगले, इससे पहले के वीडियो पोस्ट में मैंने प्राचीन कालीन मानव जातियों का प्रवास विषय वस्तु पर चर्चा की थी और उसके अंत में मैंने कहा था कि मैं अगले वीडियो पोस्ट में, मतलब वर्तमान में जो मैं मानव पार्ट टू के, BA part two के छात्रों के लिए जो मैं ये वीडियो पोस्ट कर रहा हूँ, उस क्रम में मैंने अभी जो प्रवास, मानव प्रवास विषय वस्तु पर चर्चा चल रही है, तो उस क्रम में मैंने कहा था कि मेरा अगला वीडियो इस विषय वस्तु से संबंधित जो होगा उस पर मैं प्रवास की संकल्पना, प्रवास के विभिन्न पक्ष एवं एशियाई देशों से संपन्न हुए प्रवास पर मैं अगले वीडियो में चर्चा करूंगा। ऐसा मैं इसलिए कहा था कि इस विषय वस्तु से संबंधित परीक्षाओं में जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसको ध्यान में रख करके मैंने इस इस विषय वस्तु को, जो कि सिलेबस के खंड अ यूनिट वन का पहला विषय वस्तु है, तो इससे बहुत सारे प्रश्न आने की संभावना रहती है, जो जिन जिन तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो मेरा यही प्रयास है कि इस विषय वस्तु से जो मैं आठ दस जो भी वीडियो पोस्ट करूंगा उसमें वही टॉपिक को उठाऊं, जो कि वही विषय वस्तु को रखूं जो कि परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। सीधा सीधा माने स्टेट प्रश्न उससे आ जाता है। जैसे कि आपको परीक्षा में पूछ दिया जाएगा कि जन मानव जनसंख्या प्रवास की संकल्पना पर चर्चा करें या लिखें या नोट लिखें, या आपसे पूछा जा सकता है कि प्रवास के विभिन्न पक्षों पर चर्चा करें। इस पे शॉर्ट नोट्स भी हो सकता है, इस पे लॉन्ग आंसर भी हो सकता है। उसके आपसे पूछा जा सकता है कि एशियाई देशों से संपन्न हुए प्रवास पर जो है सो टिप्पणी लिखें या बृहद चर्चा करें। तो किसी भी तरह का अगर प्रश्न आता है कि वो शॉर्ट हो कि लॉन्ग आंसर हो, तो आप बड़ी आसानी से इस विषय वस्तु पर जो है सो अपना उत्तर जो है सो दे सकते हैं। इसीलिए मैं परीक्षा से संबंधित जो सारगर्भित तथ्य उस विषय वस्तु से बनते हैं, जहां जहां प्रश्न पूछने की संभावना अधिक रहती है या बार बार उस इस विषय वस्तु से प्रश्न पूछे जाते हैं, उन्हीं उन्हीं तथ्यों को उठा करके मैं जो हूँ सो वीडियो पोस्ट और आ, मैं यहाँ आपको बता दूं कि इन सबका मैंने जो है सो पीडीएफ फाइल दोनों जो है सो मैंने जो है सो आ, मैं पोस्ट करता हूं, जो कि विश्वविद्यालय के ईमेल, विश्वविद्यालय के वेबसाइट पर या टेली टेलीग्राफ टेलीग्राम साइट पे आप देख सकते हैं या विश्वविद्यालय के यूट्यूब चैनल पे आप देख सकते हैं। और हमारे महाविद्यालय का जो वेबसाइट है S N S R K S college at the rate या ऐप पर जा करके, यानी कि सर्वनारायण सिंह कॉलेज Saharsa के साइट पर भी आप जा करके जो है सो इन इन सारे बातों का, मैंने तथ्यों का जो है सो आपके सिलेबस से संबंधित जो भी मैं आपको वीडियो पोस्ट डाल रहा हूँ, उन सारों का जो है सो मैंने जो है सो पीडीएफ फाइल वहाँ पे डाल रखा है। तो आप अवश्य ही जो है सो वहाँ से उस फाइल को आप देखिए, डाउनलोड कीजिए और निश्चय ही आपको परीक्षा में इस लॉकडाउन की स्थिति में आपको जो है सो अपने विषय वस्तु को समझने में आप आपके आने वाली परीक्षाओं के दृष्टिकोण से और भविष्य में जब बीए करने के बाद जो आप विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं में जाएंगे वहाँ पर जो है सो आपको ये सारे नोट्स जो है सो आपको काफ़ी मदद करेंगे। सो मेरा आप लोगों से निवेदन है कि आप जरूर ही जो है सो विश्वविद्यालय के साइट से या हमारे महाविद्यालय के साइट से आप जो है सो उनका पीडीएफ फाइल जो है सो आप डाउनलोड करें, आप उसको देखें, आप उसको पढ़ें। और वीडियो पोस्ट के संदर्भ में मैं यहाँ पर खास करके उल्लेख कर रहा हूँ कि जो भी वीडियो पोस्ट मैं डाल रहा हूँ वो वीडियो पोस्ट जो है सो वो आपको जो है सो अपने विश्वविद्यालय के साइट पे आपको जो है सो वो देखने को मिलेगा। यूट्यूब विश्वविद्यालय का जो यूट्यूब चैनल है या जो टेलीग्राम जो है उस पर आपको जो है सो वीडियो देखने को मिलेगा। मेरे महाविद्यालय के द्वारा जो है सो ये वीडियो पोस्ट जो है सो क्लिप जो है सो हम लोगों का डाउनलोड नहीं किए, मतलब कि वहाँ पे नहीं, वहाँ पीडीएफ फाइल डाउनलोड किया जा रहा है। अब हम आपको चर्चा करने जा रहे हैं कि अभी जैसा हमने विषय वस्तु को देखा कि हम इसमें प्रवास की संकल्पना, विभिन्न पक्ष, प्रवास के विभिन्न पक्ष एवं एशियाई देशों से संपन्न हुए प्रवास पर हम चर्चा करेंगे। इसमें सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कि प्रवास की संकल्पना या जन, इसको जनसंख्या प्रवास की संकल्पना भी हम कहते हैं, कहा जाता है। तो ये जनसंख्या प्रवास की जो संकल्पना है उसमें हम देखते हैं कि जनसंख्या प्रवास एक प्राचीन कालीन प्रक्रिया है जिसका मुख्य कारण मानव के एक सामाजिक प्राणी होने के साथ साथ एक गतिशील प्राणी होना भी है। कहने का तात्पर्य यह है कि जो मानव जो है सो एक सामाजिक प्राणी है और एक गतिशील प्राणी है। ये जो मानव प्राणी का जो एक मुख्य लक्षण है, यही गुण जो है सो मानव को प्रवासित होने के लिए प्राचीन काल से लेकर आज भी वर्तमान तक जो है सो बाध्य करता है। जनसंख्या की गतिशीलता मानव विकास के प्रत्येक अवस्था की विशेषता रही है। मानव प्राचीन काल से ही प्राकृतिक, सामाजिक, आर्थिक एवं सामाजिक कारकों से प्रभावित होकर एक स्थान से दूसरे स्थान की ओर प्रवास करता रहा है।
किंतु वर्तमान में मानव की गतिशीलता को अधिक अवसर प्राप्त है, जो मानवीय इच्छा का कारण है। प्रवास की प्रक्रिया चुने गए स्थानों एवं छोड़े गए स्थानों दोनों को ही विभिन्न समाजों की सामाजिक, व्यवसायिक तथा जनाकिकी संरचना में परिवर्तन के कारण के रूप में समझा जा सकता है। प्रवास अनुकूल एवं प्रतिकूल दोनों दशाओं का परिणाम होता है। अब हम प्रवास के विभिन्न पक्ष की बात कर रहे हैं। जनसंख्या प्रवास के पांच पक्ष होते हैं, जिनमें विभिन्न दृष्टिकोणों से किसी प्रवास पर विचार किया जाता है। इन पक्षों में देश पक्ष, काल पक्ष, कारण पक्ष, संख्या पक्ष व स्थिरता पक्ष शामिल है। इन सभी पक्षों का संक्षिप्त विवरण मैं करूंगा, जो आगे करूंगा। यहाँ पे जानने की वाली बात यह है कि प्रवास के विभिन्न पक्ष का मतलब ये हुआ कि जब हम प्रवास का अध्ययन करते हैं या प्रवास, मानव प्रवास पर जब हम चर्चा करते हैं तो उसको जो है सो अध्ययन करने का हमारा तरीका क्या है, हम मानव प्रवास को किन किन तरीकों से देख सकते हैं, कितने तरीकों से देख सकते हैं, कितने तरीकों से अध्ययन कर सकते हैं। तो यहाँ पक्ष का आशय यही है कि हम मानव प्रवास का जो अध्ययन करते हैं वो कितने तरीकों से, किन किन नजरों से हम उसका अध्ययन कर सकते हैं। तो इसमें जो है सो हमने पहला कहा देश पक्ष, दूसरा हमने कहा काल पक्ष, तीसरा हमने कहा कारण पक्ष, चौथा हमने कहा संख्या पक्ष और पांचवा हमने कहा स्थिरता पक्ष। देश पक्ष की जब हम बात करते हैं तो देश पक्ष का में हम किस तरह से जो है सो बात मैंने अध्ययन करते हैं, इसके बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ हम देखते हैं कि देश पक्ष में यह विचार किया जाता है, यानी कि माइग्रे मानव मानव स्थानांतरण का या मानव प्रवसन का या माइग्रेशन का जब हम देश पक्ष में विचार करते हैं तो इसमें किस तरह से हम करते हैं, उस पर हम कह रहे हैं कि इस जब देश पक्ष के विचार से माइग्रेशन की हम चर्चा करते हैं या माइग्रेशन का जब हम अध्ययन करते हैं तब इसमें हम जनसंख्या किस किस प्रदेश या क्षेत्र में, मतलब किसी प्रदेश या क्षेत्र में जो जनसंख्या है, मानव की जो जनसंख्या है वो कहाँ को प्रवासित हुई, यानी क्षेत्र विशेष का मतलब है, जैसे मान लीजिए कि भारत से प्राचीन काल में हमने देखा कि भारत से जो बौद्ध भिक्षु थे या बौद्ध धर्म प्रचारक थे वो विभिन्न देशों में माइग्रेट किए। तो कहां से माइग्रेट किए? भारत से माइग्रेट किए। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात जब हमारे देश का विभाजन हुआ तो वहां पर हमने देखा कि हिंदुस्तान से बहुत सारे इस्लाम धर्म के समर्थक जो थे या मुसलमान जो थे वो पाकिस्तान के तरफ माइग्रेट किए और पाकिस्तान में जो हिंदू थे वो हिंदुस्तान की तरफ माइग्रेट किए। वो क्यों माइग्रेट किए हम इसकी चर्चा अभी नहीं कर रहे हैं, हम ये जो है सो इस क्षेत्र की बात कर रहे हैं। जैसे कि बला अभी जो हम फोर्स मान जबरदस्ती किसी को भगाना, इसमें वर्तमान में सबसे अच्छा उदाहरण हमने देखा म्यांमार में जो है सो वहां के बौद्ध भिक्षुओं के द्वारा रोहिंग्या मुसलमानों को मार के भगाना। तो कहां से भगाया जा रहा है? तो म्यांमार से भगाया जा रहा है। कहां आ रहा है? तो वो मान लीजिए बांग्लादेश, पाकिस्तान, भारत, जहां भी जा रहे हैं, आ रहे हैं, आना आ रहे हैं। तो ये कहां एक स्थान से यानी एक देश से दूसरे देश के बीच या एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र के बीच जो माइग्रेशन होता है, यहाँ पे देश या क्षेत्र की जब हम चर्चा करते हैं कि किन क्षेत्रों से किन क्षेत्रों की तरफ माइग्रेशन हुआ, तब हम इसको जो है सो इस इस अध्ययन को हम लोग जो है सो देश पक्ष अध्ययन कहते हैं। देश पक्ष में हम क्षेत्र विशेष का ही जो है सो अध्ययन करते हैं। इस पक्ष के आधार पर हम जो है सो अंतर महाद्वीपीय प्रवास, मतलब एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप में प्रवास, अंतरराष्ट्रीय प्रवास, एक राज्य से एक राष्ट्र से दूसरे राष्ट्र में प्रवास, अंतरराज्यीय प्रवास माने एक राज्य से दूसरे राज्य में प्रवास, या स्थानीय प्रवास जो है सो एक जगह से दूसरे जगह पर प्रवास, यानी स्थान देश पक्ष में जो है सो देश पक्ष के अंतर्गत जब हम माइग्रेशन का विश्लेषण करते हैं देशपक्षीय दृष्टिकोण से, तो वहां पर स्थान का महत्व होता है। काल पक्ष, जब हम काल पक्ष की बात करते हैं तो यहां पर हम जो है सो समय के दृष्टिकोण से जो है सो देखते हैं कि जो ये जो मानव का जो माइग्रेशन होता है वो समय के दृष्टिकोण से कैसा होता है। जैसे हम कह सकते हैं दीर्घकालीन प्रवास, सामयिक प्रवास, दैनिक प्रवास आदि का अध्ययन किया जाता है। मतलब कि इस पक्ष के अध्ययन में जो है सो समय को महत्व दिया जाता है। दीर्घकालीन प्रवास या हम कह सकते हैं अस्थायी प्रवास, जैसे मान लीजिए कि हम कल को जो है सो हिंदुस्तान छोड़ करके हम चले गए अमेरिका में जाके बस गए, कनाडा में जाके बस गए और हम वहीं के हो गए, वहीं की नागरिकता ले लिए। दीर्घकालीन वो अस्थायी प्रवास हो गया। कभी कभी हम जो है सो मान लीजिए कि कुछ समय के लिए, जैसे मान लीजिए कि आप बीए पास करेंगे और उसके बाद जो है सो आप यूपीएससी, बीपीएससी, पीसीएस, अन्य राज्य पीसीएस की तैयारी करने के लिए आप चाहेंगे कि हम अच्छी जगह पर जाएं, तो कुछ समय के लिए मान लीजिए कि आप पटना या दिल्ली चले जाएंगे उस परीक्षा की तैयारी करने के लिए। चंद दिनों तक आप वहाँ पे तैयारी करेंगे, आ, साल, दो साल, चार साल रहेंगे, उसके बाद जो है सो आप जो आ, अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेंगे, प्राप्त करेंगे। तो वो जो चंद कर समय के लिए गए तो एक उसमें समयावधि हुई, वो दीर्घकालीन, लघु, अल्पकालीन, कभी लोग आप जो क्रैश कोर्स करने के लिए, मान लीजिए हम छः महीना के कोर्स के लिए दिल्ली चले गए, फिर लौट के Saharsa चले आए। तो फिर अब हम यहाँ कहते हैं दैनिक प्रवास। हम जो है सो दिन में बहुत सारे लोग देखेंगे कि मजदूरी करने के लिए गांव के लोग जो है सो Saharsa आ गए, आए, दिन भर यहाँ पे काम किए, मज-, काम किए, मजदूरी लिए, अपना शाम के ट्रेन से वो लौट के अपने घर चले गए, वो दैनिक प्रवास हुआ। कुछ दिनों के लिए, सप्ताह के लिए, जैसे आप कहीं गांव जाते हैं, आप Saharsa में मान लीजिए पढ़ाई कर रहे हैं और कुछ दिनों के लिए आप जो है सो मान लीजिए गर्मी की छुट्टी हुई तो आप गांव चले गए, तो वो समयावधि हुई। कहने का मतलब ये हुआ कि जब हम काल पक्ष की बात करते हैं तो यहाँ पर माइग्रेशन, मानवीय प्र-, प्रवास के समय पक्ष को हम लोग जो है सो महत्ता देते हैं, वो किस तरह से जो है सो, अ, मानव समय पक्ष के आधार पर प्रवासित होता है, उसका हम उसमें इसमें विश्लेषण करते हैं। आगे हम देखते हैं कि कारण पक्ष। कारण पक्ष में हम लोग देखते हैं कि इसमें जो होता है कि जो मानव जो है सो एक जनसमूह के रूप में, माने सामूहिक रूप से एक जगह से दूसरे जगह पर जो है सो प्रवासित होता है या होने को बाध्य होता है। इसमें जो है सो हम देखेंगे कि कारण पक्ष में जो है उसमें मूल रूप से भौतिक, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक तथा राजनीतिक आदि जो है सो प्रमुख कारण है कि भौतिक रूप से लोग मजबूर हो जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह पर जाना, या आर्थिक रूप से जो है सो मजबूर हो जाते हैं, जैसे कि मान लीजिए कि गांव के लोगों का शहर में आके मजदूरी करना, या, अ, उच्च शिक्षा प्राप्त करके जब हमको यहाँ पे, अ, काम नहीं मिलता है तो आदमी जो है सो देश से बाहर विदेश चले जाते हैं काम करने के लिए। तो यही सब जो है ये आर्थिक कारण है। उसके बाद सामाजिक कारण, मान लीजिए कि इस पर हमने पूर्व के वीडियो में भी चर्चा की थी कि सामाजिक कारण जो है सो वो भी जो है सो, अ, मानव को बाध्य करता है एक जगह से दूसरी जगह प्रवासित होने। सांस्कृतिक कारण और राजनीतिक कारण, इन कारणों में मैंने पुनः भी च-, पूर्व में भी चर्चा की थी। जैसे अभी भी मैंने बताया कि रोहिंग्या मुसलमानों का म्यांमार से भगाया जाना, या हमारे जम्मू कश्मीर से कश्मीरी पंडितों को जो है सो भगाया जाना, ये सब जो है सो सामाजिक, अ, कारण ही और राजनीतिक कारण ही जो है सो उनके प्रवास का जो है सो कारण है। अब हम संख्या पक्ष की अगर बात करें तो संख्या पक्ष में हम जो है सो, अ, जब, अ, मानव प्रवासन पर विचार करते हैं संख्या पक्ष के आधार पर, तब हम किसी देश से बाहर जाने वाल, जाने वाली प्रवासित या उत्प्रवासी जनता की, अ, बाहरी देशों से आने वाली अप्रवासी जनता की संख्या कितनी है इस आधार पर, यानी कि यहाँ पर हम संख्या को महत्व देते हैं इस आधार पर, यानी संख्या पक्ष के आधार पर मा-, मानवीय प्रवास को हम जो है सो बृहत संख्यक, मध्यम संख्यक तथा लघु संख्यक प्रवास, यानी तीन भागों में बांट करके हम अध्ययन करते हैं कि बृहद रूप से माने प्रवासित होना, मध्यम रूप से प्रवासित होना या लघु रूप से प्रवासित होना। स्थिरता पक्ष की जब बात आती है तो स्थिरता पक्ष के आधार पर जब हम मानवीय प्रवासन का अध्ययन करते हैं तो इसमें हम जो है ऐसे प्रवास में हम जनता नए देशों में जाकर अस्थायी रूप से बस जाती है, यानी कि लोग जो हैं सो एक एक जगह से दूसरे देश, दूसरे जगह पर जाकर अस्थायी रूप से जो है सो वहाँ पर बस जाते हैं। जैसे कि अमेरिका, दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया, दक्षिणी अफ्रीका आदि देशों में जो है सो यूरोप के लो, लोग जो है सो आए और वहाँ पर अस्थायी रूप से जो है सो वो बस गए। तो इसको हम जो है सो स्थिरता पक्ष के आधार पर इस तरह जब हम अध्ययन करते हैं तो वहाँ पर हम इस तरह से देखते हैं। अब हम जो पूर्व में कहा था कि हम इसमें परीक्षा के दृष्टिकोण से जो है सो पुनः इसमें एक जो बताऊंगा कि एशियाई देशों में संपन्न हुए प्रवास पर एक बार पुनः मैं चर्चा करूंगा, मैं उसी पर बताने जा रहा हूं। यह आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। एशियाई महाद्वीप एक विशाल महाद्वीप है। इस महाद्वीप में जलवायु की दशाओं के परिवर्तन व नवीन प्रजातियों द्वारा प्राचीन प्रजातियों को बाहर खदेड़ने के कारण प्रवासन की प्रक्रिया संपन्न हुई है। एशिया में प्रवास की यह प्रक्रिया प्राचीन काल से ही जारी है। 18वीं शताब्दी में बढ़ती जनसंख्या दबाव की स्थिति के कारण चीन, भारत एवं जापान से लोग अपने पड़ोसी देशों में प्रवासित हो गए थे। 20वीं शताब्दी के पहले एशिया से एशिया के चीन से दक्षिण पूर्वी भाग में स्थित देश Manchuria, Korea, Malaysia, Thailand, Indonesia, Vietnam, Philippines, Myanmar आदि देशों की ओर जनसंख्या का प्रवास हुआ था। जापानी लोगों ने 1880 ईस्वी से लेकर 1900 ईस्वी के मध्य हवाई द्वीप, संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया एवं मंचूरिया की ओर प्रवास किया था। भारतीय क्षेत्रों से भी प्रवास अपने पड़ोसी देशों की ओर प्राचीन काल में धार्मिक कारणों से हुआ था। धार्मिक प्रचार प्रसार के लिए अनेक लोगों ने श्रीलंका, इंडोनेशिया, तिब्बत, म्यांमार आदि राष्ट्रों की ओर प्रवास किया था। आधुनिक काल में भारत से रोजगार की प्राप्ति के लिए बहुत सारे लोग बाहरी राष्ट्रों की ओर प्रवासित हो रहे हैं। नमस्कार, इस वीडियो में इतना ही और मैं अगले वीडियो में माइग्रेशन से ही संबंधित तथ्य, प्रवास के विभिन्न प्रकार एवं परिणाम पर चर्चा करूंगा। धन्यवाद।